निर्मान का शुवारम, हमारी लोकतांत्रिक परंपराओं के सबसे एहम बढ़ाओं में से नागरिक के आकांग्शाओं और उज्ज्वल भविष्य को समर्पित संसत के नए भवन का निर्मान मौजूदा संसत भवन के प्रांगण में ही किया गया है आने वाले समय में संसत के नए और मौजूदा भवन एक दूसरे के पूरक होंगे इस भवन में प्रवेश के छेह द्वार हैं जो भारतिय सब्भेता के अनुसार प्रकृती को अपनी कृतग्यता व्यक्त करते हैं मकर और हंस यानि जल को नमन शारदुल और गर्व यानि नभ को नमस्कार अश्व और गज यानि ठल को प्रणाव संसत के नए भवन का नया विराट लोकसभा कक्ष जो राश्ट्रिय पक्षी मोर से प्लेरित हैं इसका आकार मौजूदा लोकसभा से लगभग दो गुना बड़ा है नया राज्यसभा कक्ष राश्ट्रिय पुष्प कमल से प्रेरित हैं जिसका आकार भी मौजूदा राज्यसभा कक्ष से लगभग देड़ गुना बड़ा है ये भवन देश की जनता को समर्वित है इसलिए लोकसभा और राज्यसभा में जनता के सुवागत के लिए विशाल दर्शक बीरगा का निर्मान किया गया है अत्याधनिक डिजिटल उकर्व दोनों सदनों की सुविधाओं को नया आयाम देते हैं यहाँ सदन की कार्रिवाही को विभिन भाशाओं में सुना और पढ़ा जा सकता है सदस्यम के लिए बायोमेट्रिक की सुविधा है वोटिंग के परिणाम और सदन की कार्रिवाही के प्रसारण के लिए विशाल मल्टी मीडिया डिस्प्ले आटोमाटिक क्यामरा कंट्रोल और कमान सेंटर का भी निर्मान किया गया है यह नया स्मार्ट भवन पूरी तरह से पेपरलेस है इस भवन के एक भाग में लोकसभा है, दूसरे में राज्यसभा और इस भवन का केंद्र समर्पित है हर भारतिय को जिनके लिए सेंट्रल फॉयर में बना है सम्विधान कक्ष जहां वे भारत में लोकतंत्र के अतीज से वर्तमान की यात्रा का अनुभव कर सकते है यहीं भारत के सम्विधान की डिजिटल प्रतिरूपी भी रखी गई है इसी सेंट्रल फॉयर में उपर की त्रिकोणिय छट से सूरी की किर्णे ब्रह्मांड का भ्रह्मन करते हुए पेंडियूलम क्लॉक पर गिरती है ये किर्णे बर्गत के पेड को नहलाती है और सदस्यों के लिए निर्मित कक्ष, पुस्तकाले, भोजन कक्ष में फैल जाती है आत्म निर्भर भारत के प्रतीक इस भवन के निर्मान में भारत के हर भाग ने अपनी भागीदारी निभाई है कहीं महराश्ट्र की सागौन की लकडी सजी है उन्ही से दोनों सदन में अशुक चक्र भी बना है कहीं राजस्थान का शांदार स्टोनवर्क कहीं उत्तरप्रदेश की कालीन बिची है कहीं त्रिपुरा की बैंबू वुट फ्लोरिंग वहीं सफेद मार्बल गुजरात से आया है एक भारत श्रेष्ट भारत की भावना से प्रेरित सभी वर्गों प्रांतों ने मिलकर बनाया है ये भवन ये भवन एको फ्रेंडली होने के साथ साथ भूकम्प रोधक भी है सत्रा सौ से अधिक दर्वाजे खिड़किया है साथे तीन किलोमीटर लंबे बिल्दिंग कॉरिडोर्स है ये भवन विकास और विरासत का अद्भुत संगम है एक तरफ यहां सुरक्षा और सुविधा के लिए स्मार्ट फीचर्ज और स्मार्ट एक्सेस की विवस्था है वही भारत की प्राचीन कलाओं का अध्भुत एक ही करण भी है तो नया भवन आत्मनिर्भर भारत के निर्मान का गवा बनेगा पुराने संसत भवन में देश की आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए काम हुआ तो नये भवन में 21 वी सदी के भारत की आकांचाये पूरी की जाएगी नये भारत के आत्म विश्वास को बढ़ाता विकसित भारत के संकल्प को गती देता ये है हम भारतियों का संसत भवन किते दो कर्के आत्या कै संसत भारतsk वारत्स किते भारत के आत्म वती विकसित भारत की आत्म विए झाल